नमस्कार दोस्तों, बीसीसीआई के all India senior men selection committee के चेयरमैन Chetan Sharma एक टेलीविजन चैनल का Sting Operation में फंस गया। उन्होंने कुछ ऐसे बातें बता दिया जो वो पब्लिक में कभी भी बताना नहीं चाहते होंगे, पर वो Sting Operation था। उन्होंने जो भी बोला वो सीक्रेटली वीडियो में रिकॉर्ड किया गया और इस वीडियो को पब्लिक भी किया गया। वैसे Sting Operation मतलब क्या होता है, शायद आपने सुना होगा। पुलिस इन्वेस्टिगेशन के टाइम पर स्टिंग ऑपरेशंस कंडक्ट किए जाते हैं। इसमें होता क्या है, सबसे पहले एक पर्सन को टारगेट किया जाएगा, उसके बाद उस पर्सन को ऐसा एक सिचुएशन में प्लेस किया जाएगा कि वो नेचुरली क्राइम कंडक्ट करे। उन्हें यह पता नहीं होगा कि वो सिचुएशन आर्टिफिशियली क्रिएट किया गया था, इसलिए वो नेचुरली क्राइम कंडक्ट करेंगे, तब जाके पुलिस उन्हें अरेस्ट। आप कंफ्यूज हो गए होगा, मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं। मान लीजिए एक गवर्नमेंट सर्वेंट ब्राइब लेता है और पुलिस के पास बहुत सारे कंप्लेंट्स पहुंचा कि ये जो गवर्नमेंट सर्वेंट है ये हमेशा ब्राइब मांगते हैं। अब पुलिस डायरेक्टली जाके उन्हें अरेस्ट नहीं कर सकता। पुलिस को क्या चाहिए, एविडेंस चाहिए। तो पुलिस एक काम कर सकते हैं, खुद ड्रेस चेंज करके एज ए सिविलियन उनके पास जाएंगे कोई ना कोई काम के लिए। अगर उस वक्त वो गवर्नमेंट सर्वेंट उनसे ब्राइब मांगते हैं तो पुलिस सीधा सीधा उन्हें अरेस्ट कर सकते हैं ना। मतलब इधर आर्टिफिशियली एक सीन क्रिएट किया गया ताकि वो पर्सन नेचुरली क्राइम किया। तो ये हो गया लॉ एनफोर्समेंट में Sting Operation. इसके अलावा मास मीडिया जर्नलिस्ट भी कभी-कभी स्टिंग ऑपरेशंस कंडक्ट करते हैं, जैसे कि अभी Chetan Sharma जी के साथ हुआ है। अब Chetan Sharma जी को ये पता नहीं था जिनसे वो बात कर रहे हैं वो जर्नलिस्ट है और वो जो बात कर रहे हैं उसे वो जर्नलिस्ट सीक्रेटली रिकॉर्ड भी कर रहा है। तो अब ये वीडियो पब्लिक हुआ है और Chetan Sharma जी फंस गए हैं। वैसे शर्मा जी ने काफी कुछ बातें कहे उस Sting Operation के दौरान, इंडियन क्रिकेट के बारे में, क्रिकेट प्लेयर्स के बारे में, उनका ईगो इश्यूज के बारे में, बीसीसीआई के बारे में, सेलेक्टर्स के बारे में। पर उसमें सबसे कंट्रोवर्शियल हुआ है जब उन्होंने फॉर्मर बीसीसीआई प्रेसिडेंट सौरव गांगुली और Indian star cricketer Virat Kohli के बीच में ईगो इश्यूज के बारे में बोला। वैसे आपको पता है दोस्तों, करीब एक साल पहले तक सौरव गांगुली बीसीसीआई के प्रेसिडेंट थे और Virat Kohli Indian national men's cricket team के कैप्टन थे। पर बीच में विराट कोहली से कैप्टनसी छीन लिया गया और प्रेजेंटली कैप्टन रोहित शर्मा है, टेस्ट टीम का, वनडे टीम का और टी ट्वेंटी टीम का। तो शर्मा जी के हिसाब से विराट कोहली और सौरव गांगुली के बीच में ईगो इश्यूज थे, एक दूसरे को सबक सिखाना चाहते थे। विराट कोहली अपने आप को क्रिकेट बोर्ड से भी ऊपर समझता था, सौरव गांगुली को यह बात अच्छा नहीं लगता था और सौरव गांगुली की वजह से विराट कोहली की कैप्टनसी छीन लिया गया। तो इस तरह की बातें बताया गया है दोस्तों उस वीडियो में। और भी कई सारे बातें बताया गया है, जैसे कि पांड्या के बारे में, न्यू क्रिकेटर्स के बारे में, बुमराह के बारे में, अब तक आपने सुना ही होगा।
अब बात यह है दोस्तों, देखिए इस तरह की बातें सब आपस में करते हैं। इवन विराट कोहली और सौरव गांगुली भी अपने दोस्तों से इस तरह की बातें करते होंगे, शायद नहीं, पर पब्लिक में इस तरह की बातें कभी भी नहीं बोलना चाहिए और Chetan Sharma जी भी नहीं बोलते। पर ये Sting Operation था, उन्हें पता नहीं था कि ये रिकॉर्ड हो रहा है, है कि नहीं, इसलिए ये सारी बातें निकल गया है। तो ये रही Chetan Sharma जी की स्टोरी। अब हम डिस्कस करेंगे क्या Sting Operations Ethical है। वैसे दो तरह के Sting Operations होते हैं, one is positive Sting Operation जो Ethical हम बोल सकते हैं, one is negative Sting Operation which is purely unethical. Positive Sting Operation मतलब क्या होता है? Which are conducted for the benefit of society to render clear those incidents which should be put into the public domain because they have been proven to be harmful to the needs of community. तो ऐसे कोई एक्टिविटीज जो सोसाइटी के लिए हार्मफुल है उसके बारे में लोगों को अगर अवेयर कर रहा है, वो भी एक Sting Operation के through, it is called as positive Sting Operation. ये तो Ethical है, जैसे कि कहीं पे ड्रग डीलिंग्स हो रहा है तो उसे आप एक Sting Operation के थ्रू लोगों को बताओगे तो अच्छी बात है, या फिर कोई करप्टेड पॉलिटिशियन को, करप्टेड ब्यूरोक्रेट को आप पब्लिक डोमेन में लाते हो, ये भी एक पॉजिटिव Sting Operation आप बोल सकते हैं, क्योंकि ये सारे हार्मफुल होता है सोसाइटी के लिए, लोगों को आप अवेयर कर रहे हो, है कि नहीं। दूसरा होता है negative Sting Operation. Negative Sting Operations are in contravention of the personal liberties of the individual. जब आप एक इंडिविजुअल की पर्सनल लिबर्टी को हार्म करोगे, जैसे कि Chetan Sharma जी के साथ हुआ है दोस्तों, ये तो प्योरली अनएथिकल है, है कि नहीं। अब ये सौरव गांगुली और विराट कोहली के बीच में जो ईगो इश्यूज है, उनके बीच में जो कुछ भी झगड़ा हुआ, वो जान के हम क्या करेंगे? हाँ, ये अलग बात है, लोग इस तरह के न्यूज सुनना चाहते हैं, फिर भी सोसाइटी के लिए कोई बेनिफिट्स नहीं है। तो ऐसे Sting Operations वही लोग करते हैं जो ब्रेकिंग न्यूज बनाना चाहते हैं, किसी का भी डिग्निटी, सैंक्टिटी, प्राइवेसी, ये सबको हर्ट करके। ये बिल्कुल गलत बात है। Now what are the laws governing Sting Operation in India? वैसे इंडिया में किसी भी लॉ के अंदर Sting Operations के बारे में स्पेसिफिकली मेंशन नहीं किया हुआ है, ना कि कोई एक्ट है इस तरह के ऑपरेशंस को गवर्न करने के लिए। वैसे देखा जाएगा तो कुछ जुडिशियल रूलिंग्स जरूर हुआ है इस तरह के इंसिडेंट्स को मेंशन करते हुए, फिर भी किसी भी जज ने अभी तक कोई गाइडलाइंस और लेजिस्लेशन लेड डाउन नहीं किया है इस तरह के मीडिया एक्ट को गवर्न करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने People's Union for Civil Liberties versus Union of India वाला केस में यह रूल किया था that wire taps are a significant violation of the privacy of a person. Wire tap मतलब क्या होता है दोस्तों? आपने पुराने मूवीज में देखा होगा, कभी-कभी ना इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज किसी का फ़ोन टैप करते हैं, पहले तो लैंडलाइन हुआ करता था ना, तो एक्सचेंज के थ्रू, फ़ोन के थ्रू जो कॉन्वर्सेशन होते हैं उसे टैप किया जाता था या फिर उसे स्टील किया जाता था। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में बोला था ये प्राइवेसी के अगेंस्ट है। वैसे इंडियन रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से only the union home secretary or his equivalent in the state can send a tap order, although it has been adequately shown that the knowledge could not be obtained through some other process. मतलब ये है दोस्तों, देखिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन के टाइम पर कभी-कभी फ़ोन टैप करना पड़ता है, तो ऐसे केसेस में भी अगर दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है तब टैप ऑर्डर इश्यू कर सकता है, वो भी यूनियन होम सेक्रेटरी और हिज इक्विवेलेंट। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह तक मेंशन किया है, sting operations also infringe the right to privacy guaranteed by the Supreme Court pursuant to Article 21, the right to life and personal liberty. तो बेसिकली आर्टिकल 21 में राइट टू प्राइवेसी है, ये बात आपको मालूम है। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है ये जो Sting Operation होता है it is clear violation of privacy and clear violation of a fundamental right under Article 21। Apex court ने यह भी बोला था कि आर्टिकल 19 क्लोज 1 क्लोज ए में जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दिया हुआ है that is not absolute, और कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 19 क्लोज 2 प्रोवाइड किया है जो मॉरल वैल्यूज एंड एथिक्स को पब्लिक इंटरेस्ट में प्रोटेक्ट करता है। आसान भाषा में दोस्तों, अगर एक जर्नलिस्ट Sting Operation कंडक्ट कर रहा है जो प्योरली अनएथिकल है, बेसिकली किसी की डिग्निटी, प्राइवेसी ये सबको वायलेट करके अगर कोई जर्नलिस्ट Sting Operation कंडक्ट कर रहा है, वो ऐसे भी बोल सकते हैं कि this is part of his freedom of expression which is guaranteed under Article 19 clause 1 of the Constitution. But at the same time ये भी समझना है दोस्तों, आर्टिकल 19 क्लोज 2 में लिखा है the state shall impose reasonable restrictions in the name of decency और मोरालिटी। मतलब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कोई एब्सोल्यूट राइट नहीं है। आपके पास फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी करोगे, किसी का भी डीसेंसी, सैंक्टिटी, डिग्निटी ये सबको वायलेट करोगे। तो दोस्तों that's it. आपको क्या लगता है दोस्तों, अगर एक जर्नलिस्ट केवल ब्रेकिंग न्यूज के लिए किसी की भी प्राइवेसी को वायलेट करते हैं इस तरह, क्या ये Ethical है या अनएथिकल है? आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a.